SEO और वेबसाइट से जुड़े हुए लोगों के लिए cloudflare एक जाना पहचाना नाम है। एक लीडिंग सीडीएन कंपनी जो छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी वेबसाइट को बेसिक सीडीएन सर्विस फ्री में प्रोवाइड करती है। हर परफॉर्मेंस प्लगइन और हर अच्छी होस्टिंग कंपनी cloudflare को इंटीग्रेट करने का ऑप्शन खुद ब खुद देती है। लेकिन अब cloudflare ने एक कदम आगे बढ़कर वर्डप्रेस के लिए अपना खुद का प्लगइन लॉन्च किया है, जो आपकी वेबसाइट को ना सिर्फ सीडीएन सर्विसेज देता है बल्कि उसकी स्पीड बढ़ाने में मदद करता है। ये प्लगइन कौन सा है और इसे कैसे यूज़ किया जाता है, ये जानेंगे आज के वीडियो में। Hello everyone, I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net और आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं cloudflare के ऑफिशियल वर्डप्रेस प्लगइन के बारे में। सो cloudflare plugin को इंस्टॉल करने के लिए आपको जाना होगा अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में और फिर जाइए प्लगइन सेक्शन में, साइड बार में और क्लिक करिए ऐड न्यू पर। यहाँ पर इस सर्च बार में टाइप करिए cloudflare और इस प्लगइन को इंस्टॉल करिए और फिर एक्टिवेट करिए। Now cloudflare plugin की सेटिंग में जाने के लिए आपको या तो इस इंस्टॉल्ड प्लगइन के लिस्ट में से cloudflare के सामने इस सेटिंग्स बटन को क्लिक करना होगा या फिर साइड बार में जाइए सेटिंग्स और फिर cloudflare पर क्लिक कर दीजिए। Cloudflare plugin की सेटिंग्स में सबसे पहले आपको अपने cloudflare अकाउंट में लॉगिन करना होगा। अगर आपके पास ऑलरेडी cloudflare अकाउंट है तो आप लॉगिन कर सकते हैं या फिर इस क्रिएट योर फ्री अकाउंट पर क्लिक करके नया अकाउंट बना सकते हैं। इस वीडियो के लिए मैं इस वेबसाइट को नए cloudflare अकाउंट के साथ सेटअप करूंगा। तो मैं क्लिक करूंगा create your free account button पर, ताकि जो नए यूजर्स हैं वो इस प्रोसेस को आराम से फॉलो कर सकें। जब इस क्रिएट योर फ्री अकाउंट पर क्लिक करते हैं तो एक विंडो पॉपअप होती है जिसमें आपको नया अकाउंट बनाना होता है। यहाँ हम ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर नए cloudflare अकाउंट बनाएंगे। फिर अपनी वेबसाइट को ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालिए और क्लिक करिए ऐड साइट बटन पर। नाउ अब cloudflare आपको प्लान सेलेक्ट करने का ऑप्शन देगा। आप अपनी श्रद्धा, क्षमता और बजट के हिसाब से प्लान को सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं अभी सिर्फ फ्री प्लान को सेलेक्ट करूंगा और सबसे नीचे कंफर्म प्लान बटन को क्लिक करूंगा। अब cloudflare इस डोमेन नेम के सारे डीएनएस रिकॉर्ड्स को चेक करेगा और आपको उनकी एक लिस्ट देगा। इस लिस्ट को ध्यान से देखिएगा, अभी हम इस पर वापस आएंगे। आपको इस लिस्ट के लास्ट में कंटिन्यू पर क्लिक करना है और अब आपको cloudflare आपके अभी करंट नेम सर्वर्स दिखाएगा, जिन्हें बदलकर आपको cloudflare के इन दो नेम सर्वर्स पर सेट करना है। हो सकता है कि आपको एग्जैक्टली यही नेम सर्वर्स ना दिखाई दें, बट जो भी आपको cloudflare प्रोवाइड कर रहा है उनको यूज़ करिए। नाउ यहाँ एक बहुत ही ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है जो मुझे याद आया। हमने ये प्रोसेस सीडीएन सेटअप वाले वीडियो में भी बताई थी और काफ़ी सारे दोस्तों ने पूछा है कि नेम सर्वर्स को चेंज करने पर क्या उनकी होस्टिंग चेंज नहीं हो जाएगी। ये पॉइंट एक बार सोचने में सही लगता है बट एक्चुअली में नहीं है। जब आप अपने नेम सर्वर्स को cloudflare के साथ चेंज करते हैं तो cloudflare एक्चुअली में सिर्फ डीएनएस रिकॉर्ड्स को अपने पास रख लेता है, आपकी होस्टिंग वहीं बनी रहती है जो पहले थी।
अभी आपने इस नेम सर्वर वाली स्क्रीन से पहले जो डीएनएस रिकॉर्ड्स की लिस्ट देखी थी ना, इसी विंडो पर cloudflare आपके डीएनएस रिकॉर्ड्स को चेक कर लेता है और अपने पास सेव करके रख लेता है। सो cloudflare ने ऑलरेडी रिकॉर्ड कर लिया है कि आपकी होस्टिंग का सर्वर किस आईपी एड्रेस पर है, आपका मेल सर्वर कहाँ है, आपका एफटीपी सर्वर किस आईपी एड्रेस पर है एंड सो ऑन। एंड जैसे ही आप अपने नेम सर्वर्स को cloudflare के नेम सर्वर्स के साथ चेंज करते हैं, cloudflare आपकी होस्टिंग से फाइल को कॉपी कर लेता है और अपने पास सेव कर लेता है। और फिर जब कोई आपकी वेबसाइट को विजिट करना चाहता है तो फाइल्स अपने पास से प्रोवाइड करता है। और ऐसा तभी कर सकता है जब cloudflare के पास ये इन्फॉर्मेशन होगी कि आखिर कोई आपकी वेबसाइट को विजिट कर रहा है, और ये इन्फॉर्मेशन cloudflare को आपके नेम सर्वर चेंज होने के बाद cloudflare के नेम सर्वर पर सेटअप करने पर मिलती है। सो आप बिना किसी चिंता के अपने नेम सर्वर्स को हटाकर cloudflare के नेम सर्वर्स को यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपकी होस्टिंग नहीं बदलेगी। सो एनीवे, टॉपिक पर वापस आते हैं। नेम सर्वर्स चेंज करने के बाद आप क्लिक करेंगे डन चेक नेम सर्वर्स पर। जब आप अपने डोमेन नेम रजिस्ट्रार अकाउंट में नेम सर्वर्स चेंज करते हैं तो उस चेंज को अफेक्ट होने में 24 घंटे तक का टाइम लग सकता है, इसलिए आपको वेट करना होगा। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप बाकी के वीडियो को फॉलो करते हुए सेटअप को कंप्लीट नहीं कर सकते हैं। So done check name servers पर क्लिक करने के बाद आपको ये विंडो दिखाई देगा। इंक्रिप्शन मोड फुल पर सेट है, इसे सेट रहने देते हैं। Always use H T T P S off पर सेट है, इसे ऑन कर देते हैं ताकि जब भी कोई आपकी वेबसाइट पर एच टी टी पी वाली रिक्वेस्ट करता है तो वो सारी रिक्वेस्ट ऑटोमेटिकली HTTPS पर रीडायरेक्ट हो जाएं। इसके बाद ऑटो मिनीफाई सेटिंग्स हैं, इसमें जावास्क्रिप्ट, सी एस एस और एच टी एम एल तीनों को सेलेक्ट कर लेते हैं। जस्ट मेक श्योर कि जब आप cloudflare में मिनिफिकेशन ऑन कर रहे हैं तो बाकी किसी और प्लगइन में ऑटो मिनिफिकेशन या मिनिफिकेशन ऑन ना हो, ताकि दोनों में कॉन्फ्लिक्ट ना रहे। अब क्लिक करिए डन पर। अब आप इस पॉपअप विंडो को बंद कर सकते हैं और वापस अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में जाकर लॉगिन पर क्लिक करिए। यहाँ आपको अपनी उस ईमेल आईडी को एंटर करना होगा जो आपने अभी cloudflare अकाउंट बनाने में यूज़ की है, और इसके बाद आपको ग्लोबल एपीआई की एंटर करनी होगी। ये ग्लोबल एपीआई की आपको अपने cloudflare अकाउंट में मिलेगी। दूसरी टैब में हम ओपन करते हैं cloudflare.com और फिर लॉगिन करते हैं। वैसे आप ऑलरेडी लॉग्ड इन होने चाहिए, बट जस्ट इन केस अगर लॉग्ड इन नहीं है तो फिर से लॉगिन करिए और फिर अपनी वेबसाइट पर क्लिक करिए और फिर यहाँ थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते हैं, एकदम बॉटम में आते हैं और राइट साइड में आपको क्लिक करना होगा गेट योर एपीआई टोकन पर और फिर क्लिक करिए एपीआई टोकन टैब पर। यहाँ पर ग्लोबल एपीआई की के सामने बने हुए व्यू बटन पर क्लिक करिए। आपको एक बार फिर से अपना पासवर्ड एंटर करना होगा सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, और फिर क्लिक करिए व्यू बटन पर। अपनी ग्लोबल एपीआई की को यहाँ से कॉपी कर लीजिए और फिर वापस वर्डप्रेस डैशबोर्ड में जाकर ईमेल के बाद इस ग्लोबल एपीआई की बॉक्स में पेस्ट कर दीजिए और क्लिक करिए सेव एपीआई क्रेडेंशियल्स पर।
एपीआई की सीक्रेट रखनी चाहिए, इसलिए इसे किसी के साथ शेयर मत करिए। सो अब आपने cloudflare plugin को अपनी वेबसाइट के साथ सक्सेसफुली कनेक्ट कर लिया है। नाउ ये प्लगइन सेटअप करने में काफ़ी टाइम लगता है, लेकिन इसे यूज़ करना बहुत आसान है। लाइक like, अगर आप अपनी वेबसाइट में बेस्ट cloudflare सेटिंग्स को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ इस एक अप्लाई बटन पर क्लिक करना है और डन। आपको अलग अलग टैब्स में जाकर पचास तरीके के ऑप्शन सेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ अप्लाई पर क्लिक करना है और डन। cloudflare plugin का दूसरा ऑप्शन है ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म ऑप्टिमाइजेशन, जो अभी हाल ही में दो अक्टूबर को लॉन्च किया गया है, स्पेशली वर्डप्रेस प्लेटफॉर्म के लिए, जो आपकी वर्डप्रेस वेबसाइट को फास्ट बनाता है, थर्ड पार्टी फॉन्ट्स को अपने नेटवर्क से सर्व करता है, ओवरऑल टी टी एफ बी को कम करता है। बट ये फीचर फ्री नहीं है। अगर आप cloudflare का फ्री प्लान यूज़ कर रहे हैं तो इसकी कॉस्ट पाँच डॉलर पर मंथ है, और अगर आप cloudflare के किसी भी पेड प्लान को यूज़ कर रहे हैं तो ये आपके लिए फ्री रहेगा। सो, इसे ऑन करने के लिए क्लिक करते हैं परचेज बटन पर। अगेन एक पॉपअप विंडो होगी जिसमें आपको cloudflare को पेमेंट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होगी। आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं या फिर पेपल भी यूज़ कर सकते हैं इस बटन को प्रेस करके। पेमेंट मेथड कंफर्म करने के बाद एड्रेस एंड ऑल फिल करिए और फिर इस फाइनल विंडो पर cloudflare आपको आपके मंथली चार्जेस की इन्फॉर्मेशन देगा और आपके पेमेंट मेथड को भी शो करेगा। यहाँ आपको क्लिक करना है कंफर्म पेमेंट पर। पेमेंट कंफर्म होते ही cloudflare आपको directly automatic platform optimization for WordPress section में ले जाएगा, जहां आपको इस ऑफ स्विच को क्लिक करके ऑन पर सेट करना है एंड दैट्स इट. सिर्फ इतना ही ज़रूरी है। अभी आपको हो सकता है ये एरर दिखाई दे बिकॉज अभी एक्चुअली में नेम सर्वर्स हमारे चेंज नहीं हुए हैं। सो मैं कुछ घंटे वेट करूंगा and then will try again.
Day two.
Okay, so name server change हो चुके हैं और मैं वापस इस ऑफ स्विच को क्लिक करूंगा और अब ये ऑन हो जाता है। अपने वर्डप्रेस डैशबोर्ड में एक बार फिर से सेटिंग्स और फिर cloudflare पर जाइए और आपको ये ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म ऑप्टिमाइजेशन ऑन मिलेगा। तो इस तरह से प्लगइन और cloudflare के ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म ऑप्टिमाइजेशन का सेटअप कंप्लीट हो गया है। इस पूरी प्रोसेस में मैंने एक बग नोटिस किया है जो इस प्लगइन के काफ़ी सारे दूसरे यूज़र्स भी फेस कर रहे हैं। इस प्लगइन को कंप्लीटली सेटअप करने के बाद भी अगर आप अपने cloudflare डैशबोर्ड में ऑटोमेटिक प्लेटफॉर्म ऑप्टिमाइजेशन टैब पर वापस जाएंगे तो आपको ये इंस्टॉल वर्डप्रेस प्लगइन नाम का बटन दिखाई देगा। इस देखकर ऐसा लगता है कि अभी cloudflare ने आपकी वेबसाइट पर इस प्लगइन के इंस्टॉलेशन को नोटिस नहीं किया है और अगर आप बार बार इस चेक नाउ बटन को क्लिक करते हैं तो भी ये बटन नहीं जाता है। बट एक्चुअली में प्लगइन आपकी वेबसाइट पर काम कर रहा है और automatic platform optimization for WordPress option भी चल रहा है। इसे आप टेस्ट कर सकते हैं बड़ी आसानी से। अगर आप यहाँ cloudflare डैशबोर्ड में इस स्विच को ऑफ कर देते हैं और इसके बाद अपनी वर्डप्रेस वेबसाइट में जाकर cloudflare सेटिंग पेज को रिफ्रेश करते हैं तो आप देखेंगे कि ये बटन यहाँ भी ऑफ हो जाता है। सो क्लियरली ये अभी एक बग है जो शायद कुछ दिनों में, कुछ आने वाले दिनों में प्लगइन की अपडेट के साथ सॉल्व हो जाएगा। ये अभी एक नया प्लगइन है, ताज़ा फ्रेश गर्मा गर्म। सो आई गेस इसे थोड़ा सेटल डाउन होने में टाइम लगेगा, बट आई होप कि इस वीडियो के ज़रिए आप इस प्लगइन को अपनी वेबसाइट में यूज़ कर पाएंगे।
सो ये था cloudflare plugin का इंट्रोडक्शन और सेटअप। नाउ पाँच डॉलर पर मंथ में क्या एक ये रीजनेबल कॉस्ट है, क्या एक रीजनेबल ऑप्शन है, ये आपकी वेबसाइट के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन it's certainly a good plugin. और अगर आप इस प्लगइन के पेड ऑप्शन को ना भी यूज़ करें तो बेसिक cloudflare सेटिंग्स को यूज़ करने का ये एक अच्छा और सबसे आसान टूल है। क्या आपने ये प्लगइन यूज़ किया है, क्या आप सोचते हैं इस बारे में, हमें कमेंट्स में बताइए। Thank you so much for watching this video. I am Amit Tiwari for Amit Tiwari dot net and I will see you next time. Take care.